क्या आपके हाथों में है बहुत ज्यादा फैट जिसे की आप बहुत ज्यादा अंकमफर्टबल फिल करते हो और कोई भी पसक के कपड़े पहलने से पहले आपको बहुत ज्यादा है अपके हाथों में बहुत ज्यादा फैट है तो बस पाच मिनित में फैट बर्न करने वाली यह आठ एक्सरसाइज आपको जरूर करनी चाहिए. Okay guys, this is Tannu and welcome back to my channel. So, today I am going to share with you only 8 workouts. In which you will only take 5 minutes time. And if you will follow these workouts on a daily basis on a daily basis, as I will show you, so this is my guarantee that you will get a very good result after 7 days. So, this is a 7-day challenge. And I hope that this challenge you will accept if you want to get extra bulges of your hands and a toned biceps and arm. So, yeah, guys, now without any further ado, let's get started. So, we have to do total 8 exercises. We will follow the exercise for 30 seconds and then we will rest for 10 seconds. So, our first workout is the arm circle. इसके लिए आपको अपने हाथों को स्ट्रेच करना होगा. Exercise के दोडान आपके हाथ स्ट्रेच होने चाहिए. अब धीरे धीरे हाथों को गोल-गोल घुमाए. आप किसी भी दिशा में अपने हाथों को घुमा सकती है. इस exercise में आपको 30 seconds तक हाथों को रोटेट करना होगा. हमारी next workout है Flying Arms. इस exercise को करने के लिए आपको सीधे खरे होकर अपने हाथों को पंक की तरह फैलाना होगा. इसके बाद आपको 30 seconds तक हाथों को स्ट्रेच करते हुए हवा में चिरिया जैसे पंक लहराती है. वैसे ही आपको हाथों को लहराना होगा. हमारी third workout है Tricep Dips. इस व्याम के दोरान आपको आगे की तरफ जुकना नहीं है. शरीर को सीधा रखते हुए जितना हो सके नीचे की और आए, कोहुनियों को सीधा करके अपने आपको उपर उठाए. तो ये एक रेप कहलाएगा. जितना हो सके फुल मोशन रेप करने की कोशिश करे, इससे आपको कम समय में ही अच्छे पड़िनाम मिल सकते हैं. हमारी नेक्स्ट वोक आउट है, प्रेयर होल्ड. इस एकसरसाइस के लिए आपको दोनों हाथों को ऐसे जोड़ना हैं जैसे आप पूजा करने के दोड़ान जोड़ती हैं. इसके बाद आपको अपने दोनों इल्बोज को भी जोड़ना हैं. इसके बाद अपने हाथों को इसी मुद्रा में सीने से उपर की और उठाएं और इस पोज में 30 सेगेंड तक रहें और फिर से इसे दोबारा करें. हमारी नेक्स्ट वोक आउट है, पुश अप्स. पुश अप्स के लिए आपको जमीन पर पेट के बल लेटना होगा और हाथों की मदद से अपने पूरी बॉडी की वेट को उठाना होगा. ये एक्सरसाइज आसान नहीं होती है, मगर ये नाकेवल हाथों के फैट को बलकि पूरी बॉडी के अलग-अलग हिस्से में जमा फैट को बर्न करती है. लेकिन अगर आप एक बिगीनर हो, तो आप अपने घुटनों के बल बे भी पुश अप्स लगा सकते हो. हमारी अगली वॉक आउट है, सीजर्स. इस एक्सरसाइज को आप खरे होकर भी कर सकते हो, या फिर बैट कर भी कर सकते हो. इसके लिए आपको अपने हाथों को स्ट्रेट करना है, और फिर इसे कैची की तरह, मतलब सीजर की तरह, एक के उपर एक करना है. इस क्डिया को कई बार दोड़ाए, या फिर 30 सेगंड्स तक जरूर फॉलो करे. हमारी आज की लास्ट वॉक आउट है, इल्बो टाचस. इस वर्काउट को करने के लिए आप अपने उंगलियों से अपने शोल्डर्स को टच करें, और फिर क्लॉक वाइस इसे गोल-गोल घुमाए और एल्बोस को टच करवाए. ठीक उसी तरह 15 सेगंड के बाद, आफ्टर 15 सेगंड्स आप एंटी क्लॉक वाइस भी ये वर्काउट रिपीट करें, 30 सेगंड्स तक इसे जरूर फॉलो करें. So guys, that's all for today. I hope कि ये वीडियो आपको useful लगा है. And after 7 days, please let me know in the comment section that what kind of changes you are seeing in your arms. And yeah, मुझे बहुत खुशी होगी जानकर अगर आपको कोई visible results देखने को मिलेगा. And if you accept this challenge for 7 days and you follow this routine for 7 days regularly, आपको जरूर एक बहुत अच्छा result देखने को मिलेगा. This is my guarantee. So do not forget to accept this challenge guys. And yeah, keep coming back to my channel also in my next video. Till then, take care.